गुड इवनिंग स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? गुड इवनिंग प्रत्यूष, प्रणाम आकांक्षा, कैसी है बेटा? मेरी आवाज है आप तक? मैसेज करके बताएं मुझे, कैसे हैं आप सभी? चरण स्पर्श रंजू बेटा, कैसी है? प्रणाम अनुराधा, कैसे हो बच्चा? गुड इवनिंग बेटा रेशमा, अच्छी हूं मैं, कैसे हो आप सभी? गुड इवनिंग विपिन, अच्छी हूँ अनुराधा मैं भी। Vidya good evening, good evening Arun, नमस्ते हर्षिता, अच्छी हूँ रंजू मैं। आप सभी कैसे हैं मेरे बच्चे? प्रणाम रेनू, कैसे हैं आप सभी? आवाज मेरी पहुंच रही है बेटा? कल घर पे गेस्ट आ गए थे, कल मेरे घर पे खूब गेस्ट आ गए थे, इसलिए कल की क्लास मैं नहीं ले पाए, सॉरी कल के लिए। प्रणाम भावना, अच्छी हूँ बेटा मैं, सब बढ़िया प्रत्यूष। चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं उसी एनर्जी के साथ। भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य हम पढ़ रहे थे। हाँ कल पार्टी हुई बेटा घर पे, कल आते तुम सब तो अच्छा लगता। जल्दी जल्दी सफल हो जाओ, पार्टी मैं दूंगी तुम सबके लिए। मेरे सारे बच्चे जल्दी से निकले, सफलताओं में ऊंचाइयों को छुए, तो पार्टी तनु मैडम की साइड से। बिल्कुल तनु मैम देंगी पार्टी सबके लिए। आज मैम एकदम फ्रेश है। हाँ बिल्कुल एकदम फ्रेश हूँ बेटा मैं। गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग कविता। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास। कुछ सकारात्मक प्रवृत्ति के लोग जब कहते हैं ना, surrounding yourself with positive people, हमेशा अपने आप को उन लोगों के साथ जोड़े रखो जो सकारात्मक होते हैं। जो लोग नकारात्मक बातें करते हैं, नकारात्मक विचारधारा के होते हैं, उनसे दूर हट जाओ, उनके पास भी मत भटको, क्योंकि कहीं ना कहीं Thank you Ranju बेटा। कहीं ना कहीं वो हमें नेगेटिव कर देते हैं। चलिए क्लास शुरू करते हैं आज की भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य से। देखिए आज मैं आपको भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य जो मैं बता चुकी हूं, उसमें मैंने आपको कल इम्तियाज अहमद के अनुसार परसों सॉरी बताया था। आज प्रॉपरली बच्चों भारतीय, मैं अच्छी हूँ बेटा, अब चैट पे थोड़ा ध्यान नहीं दूंगी, ठीक है, ध्यान से सुनिए बच्चों, चैट पे थोड़ा ध्यान नहीं दूंगी। देखिए भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य, अगर मैंने आपसे कहा था भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य मतलब यदि हमें भारतीय समाज को समझना है तो उसको दो परिप्रेक्ष्यों में समझ सकते हैं भारतीय समाज को समझने के लिए। इस परिप्रेक्ष्य में एक मैंने कहा था बुक व्यू, किताबी दृष्टिकोण, या शास्त्रीय या पुस्तक परिप्रेक्ष्य बोला जाता है। पहला मैंने बोला था भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य में शास्त्रीय अथवा पुस्तकीय परिप्रेक्ष्य, और दूसरा बोला था मैंने क्षेत्र आधारित परिप्रेक्ष्य, फील्ड व्यू और बुक व्यू। दो परिप्रेक्ष्य हैं भारतीय समाज को समझने के। जो भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य है बच्चों, इसमें भारत को यदि हमें भारतीय समाज को समझना है तो उसमें ऐसे महाकाव्यों की, ऐसे ग्रंथों की सहायता ली जाती है जिसमें प्राचीन समाज में भारत, उनकी विवाह संस्थाएं, नियम, आदर्श प्रतिमान क्या थे, उनका विशद मतलब विस्तृत चित्रण दिया गया है। तो दो परिप्रेक्ष्य इसमें है। पहला परिप्रेक्ष्य है बुक व्यू और दूसरा है इसमें फील्ड व्यू। कई बार बच्चों ऐसा माना जाता है जो बुक व्यू होता है, बुक व्यू मतलब किताबी दृष्टिकोण। किताबी दृष्टिकोण कहते हैं बच्चों कि जब किताब के माध्यम से किसी चीज को समझने का प्रयास किया जाता है। इसमें क्या होता है, इसमें प्रणाम करण मैम, मेरा नाम ही नहीं लिया। मनोज, अगर मैं गेस, मनोज एक्चुअल में तुमने वॉइस पब्लिक स्कूल करके डाला है, शायद मनोज ही है ना ये मेरा बच्चा मेरठ से। मनोज है कि राजेश है? अब जल्दी से गेस करके बता दो तो मैं क्लास आगे बढ़ाऊं। सादर प्रणाम करण, कैसा है बेटा? मेरी आवाज पहुंच रही है आप तक? मुझे ऐसा क्यों लग रहा है मेरी आवाज स्टक हो रही है? मेरी आवाज स्टक तो नहीं हो रही है? हैं?
जरा बच्चों मुझे चैट करके बताना, एकदम क्लियर है। थोड़ा चैट की साइड में बाद में तुमसे बात करती हूँ, ठीक है बेटा। करण, प्रत्यूष, ठीक है बेटा, ठीक है। तो मैं तुम्हें बता रही थी भारतीय विद्याशास्त्री में परिप्रेक्ष्य में किताबी दृष्टिकोण और क्षेत्र आधारित। किताब कहते हैं जब विभिन्न धर्म ग्रंथों, महाकाव्यों को हम सहारा लेते हैं, और क्षेत्रीय अध्ययन कहते हैं जब हम क्षेत्र में जाकर लोगों से बातचीत करते हैं, पूछते हैं, उनसे जानकारी इकट्ठा करते हैं, उसे कहते हैं फील्ड व्यू या क्षेत्रीय अध्ययन परिप्रेक्ष्य। यदि हम भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य की बात करें तो मैंने परसों भी बताया था, P H Prabhu, G S Ghurye, Irawati Karve, Louis Dumas, इन सब ने भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य के बारे में बहुत विस्तार से दी है। भारतीय विद्याशास्त्रीय जो परिप्रेक्ष्य है बच्चों, उसकी कुछ मौलिक मान्यताएं हैं, मतलब हम इसको क्यों मानते हैं, कहीं ना कहीं वो किताबी दृष्टिकोण को ज्यादा महत्व देता है। और वो रीजन क्या है, वो क्या कहते हैं, किसी भी समाज का अध्ययन उसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। देखिए, यदि हमें भारतीय समाज को समझना है, ध्यान से समझिए आप सभी मेरी बात, यदि मुझे भारतीय समाज को समझना है तो भारतीय समाज का अतीत क्या है जो बीत चुका है, क्या रामायण है, क्या महाभारत है, क्या धर्म ग्रंथ है, उनकी व्याख्या कैसे की गई। तो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि यानी अतीत को समझे बिना इसका अध्ययन संभव नहीं है। मैं तुम्हें वो मौलिक मान्यताएं बता रही हूँ जो भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य की है। पहला है कि किसी भी समाज का, भारत तो छोड़ो, किसी भी समाज का अध्ययन तब तक संबंध नहीं है जब तक उसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि या उसमें अतीत में जो को समझे बिना अध्ययन संभव नहीं है। अगर हम नेक्स्ट बात करें, जब हम अतीत के अध्ययन की बात करते हैं, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि की बात करते हैं, तो हमें उन प्राचीन ग्रंथों को, उन महाकाव्यों को पढ़ना होता है जब विस्तार में उसका वर्णन दिया गया है। पहले तो अतीत की पृष्ठभूमि, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को समझना संभव है, और वो हम पृष्ठभूमि को कैसे समझ सकते हैं? ग्रंथों के आधार पर, महाकाव्यों के आधार पर, ऐतिहासिक प्रलोकों के आधार पर, ठीक है। इसी प्रकार जो हमारे नियम, रीति रिवाज, प्रथाएं, परंपराएं, मान्यताएं, ये सब जो होते हैं, इन सब का विस्तार से भारतीय दर्शन और परंपरा में विस्तृत वर्णन किया गया है। यदि हमें भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य को समझना है तो इसमें हम, इस परिप्रेक्ष्य में हमें कहीं ना कहीं हमें ऐसे दर्शन, ऐसे चिंतन, ऐसी प्रथाओं, परंपराओं, मान्यताओं को भी समझना होगा। हमें उन मान्यताओं के फेवर में जाना होगा।
देखिए, साथ ही साथ यदि हम भारतीय समाज को समझने के लिए उन जो उनके प्रारंभिक फैक्ट्स थे, प्रारंभिक कारक थे, जैसे हम सोचते हैं भारत में जो समाजशास्त्र उस भारत जो भारत का पूरा समाज है, वो समाज कहीं ना कहीं आज हमारे धर्म ग्रंथ जिसमें रामायण, महाभारत, उसमें विस्तार से वर्णन दिया गया है, उन जगहों का वर्णन दिया गया है, उन क्षेत्रों का वर्णन दिया गया है जहां वो घटनाएं घटित हुई है। फिर समाज में हम वर्ण व्यवस्था की बात करते हैं, जाति व्यवस्था की बात करते हैं, तो अगर हम उठा के देखें तो हम देखते हैं ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त, पढ़ा है ना तुमने? ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त के अनुसार हम कहते हैं उनमें वर्ण व्यवस्था, ब्राह्मणों मुखमासिद करके इस तरीके से पूरा श्लोक है कि ब्रह्मा ने अपने मुख से ब्राह्मण, बाजुओं से वैश्य, जंघा से शूद्र की उत्पत्ति की। ब्राह्मण ने अपने मुख से ब्राह्मण, बाजुओं से क्षत्रिय, जंघा से वैश्य और पैरों से शूद्रों की उत्पत्ति को माना है। गुड इवनिंग बच्चों, मैं तुम्हारी अभी चैट पे ध्यान नहीं दे रही है। बहुत आर क्लियर. रोली प्रणाम बेटा, प्रणाम। मनीषा देवी, आप क्लास पे कंसंट्रेट करिए सब। गुड इवनिंग बेटा। तो मैंने आपको बताया भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य के बारे में, इसकी कुछ मान्यताओं देखो ध्यान में रखना। भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य देखो, खासतौर पे बीए थर्ड ईयर के बच्चे जो मुझसे जुड़े हैं, टिहरी वाले बच्चे, सुन लो आप सभी लोग, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा लिखने के लिए। भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य के बारे में सब लोग ध्यान से सुनेंगे। यदि हमें भारत में के समाज को समझना है तो हमें उसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, जो अतीत है, उसके पन्नों को पढ़ना होगा। उसके लिए हमें किताबों को पढ़ना पड़ेगा, उसके लिए हमें भिन्न भिन्न धर्म ग्रंथों, महाकाव्यों को पढ़ना पड़ेगा। तो ये भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य है। आज मैं तुम्हें बताने जा रही हूँ। नमस्ते कुशल बेटा, कुशल को देखते ही स्पेशल वो आ जाता है बच्चों। आज सभी लोग मेरी तरफ से कुशल को thanks बोलें, जो मेरे सारे थंबनेल जितना भी तुम देख रहे हो ना, तनु मैडम ऐसी चमक रही है यूट्यूब में ऐसे खड़े होके, वो सब कुशल की फोटोग्राफी है बच्चों। ये बच्चा मुझे छत्तीसगढ़ से सारे मेरे थंबनेल, सारा मेरा काम करके भेजता है। देखो, एक शिक्षक होने के नाते मैं सिर्फ आपको पढ़ा रही हूँ और मैं बता नहीं सकती आप सब मुझे क्या दे रहे हो। मैं मतलब आप लोगों के भी थैंकफुल हूँ, मतलब मुझे इतना प्यार विश्वास मिल रहा है आप लोगों से कि I am very lucky कि आप सभी मेरे स्टूडेंट हैं। गुड इवनिंग पूर्वी। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, आगे अभी बात करेंगे इसके बाद। हाँ, कुशल के लिए स्पेशल कैलाश कंडवाल, नमस्ते बेटा।
कुशल ने तो तनु मैडम को फेमस कर दिया भाई, इसके लिए तो लाइक बनता है। अ, मतलब मैं तो इसको कहते हैं ना हंड्रेड मार्क्स, बिल्कुल कुशल तुम्हारी फोटोग्राफी पे हंड्रेड मार्क्स। बच्चा मुझे, मैं भूल जाती हूँ मेरा थंबनेल, ये मेरी क्लास थ्री करके मुझे सुबह ही व्हाट्सएप कर देता है। चलिए अब चलते हैं G.S.Ghurey पर। आज मैं तुम्हें देखो सभी लोग ध्यान से सुनना, टिहरी वाले बच्चे G.S.Ghurey एग्जाम में आ रहा है, लिख लो कहीं पर, BA third year G.S.Ghurey exam में जरूर आएगा। और सुनो बच्चों, जो नेट जेआरएफ वाले बच्चे मेरे साथ जुड़े हैं, आप सब ध्यान दीजिए। G.S.Ghurey के बारे में जो आज मैं बातें बताऊंगी ना, ये संजीवनी बूटी है। तुम कहते हो मैडम एग्जाम में क्वेश्चन पता नहीं कहां से आते हैं, मैं बताती हूँ कहां से आते हैं। G.S.Ghurey का नाम गोविंद सदाशिव घुर्रे है। इनका जन्म महाराष्ट्र में हुआ था। और ध्यान से सुनना मेरी बात, अगर मैं G.S.Ghurey की प्रारंभिक शिक्षा की बात करूं बच्चों, तो प्रारंभिक शिक्षा हुई थी इनकी संस्कृत में। ये समाजशास्त्र के छात्र नहीं थे। कैसे उन्होंने संस्कृत से समाजशास्त्र में अपनी पकड़ बना ली, आज मैं इनकी उस विकास की गाथा को बताती हूँ। इवन इन्हें इसी बात पे एम एन श्रीनिवास ने वो जियांट कहते हैं ना, वो महाशक्तिशाली व्यक्ति की संज्ञा दे डाली थी जीएस वो एम एन श्रीनिवास ने, वो भीम का व्यक्ति की। तो आज मैं तुमसे वो फैक्ट शेयर करने जा रही हूँ G.S.Ghurey के बारे में, जो तुमने कहीं पढ़े नहीं होंगे, ठीक है। G.S.Ghurey का जो जन्म हुआ था, इनका नाम पूरा नाम है गोविंद सदाशिव घुर्रे। इनका जन्म हुआ था बच्चों महाराष्ट्र में, और इनकी प्रारंभिक पढ़ाई जो थी वो संस्कृत विषय में हुई। जब 1919 में मुंबई विश्वविद्यालय में सर पैट्रिक गेट्स ने समाजशास्त्र विषय को पढ़ाया, तब G.S.Ghurey की रुचि समाजशास्त्र विषय के प्रति बढ़ी और उन्होंने कहीं ना कहीं पैट्रिक गेट्स से भी और अन्य लोगों से घुर्रे ने संपर्क स्थापित किया। तब पैट्रिक गेट्स ने घुर्रे को लंदन भेजा। आपने एलटी हब हाउस के साथ ध्यान से सुनना, आज जो मैं ये बता रही हूँ सारा संजीवनी बूटी है। G.S.Ghurey ने एलटी हब हाउस के साथ मिलकर शोध कार्य किया, अध्ययन कार्य किया। फिर घुर्रे ने बहुत सारा वर्क किया और अपनी पीएचडी की डिग्री लेकर वो भारत वापस आ गए।
1923 में G.S.Ghurey ने कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से अपनी डॉक्टरेट की मानक उपाधि ली। तब वो मुंबई विश्वविद्यालय आए। सन 1924 में G.S.Ghurey को समाजशास्त्र का रीडर और विभागाध्यक्ष, देखिए ध्यान से समझिए, पहले ये प्रोफेसर एस वो ये पद नहीं हुआ करते थे, पहले जो लोग पीएचडी कराते थे उनको रीडर बोला जाता था। तो G.S.Ghurey ने कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से अपनी पूरी सारी डिग्री पढ़ी। फिर उन्होंने क्या किया, लाइव आए हो हमको लाइव में देखकर मुझे बहुत खुशी हुई है, बेकार ही हूँ लेकिन मैंने सोचा विष्णु जी आपसे पढ़ता सब मैं, आप बहुत बहुत अच्छा पढ़ाते हो। Thank you बच्चों। अभी थोड़ा ब्राह्मणवादी, हाँ कुशल के लिए तो thanks है। अभी मैं जरा पढ़ा दूं उसके आपसे डिस्कस करती हूँ बच्चों। मैं G.S.Ghurey की बात कर रही थी, आपने कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से डॉक्टरेट की मानक उपाधि ली, फिर वे मुंबई विश्वविद्यालय आए। मुंबई विश्वविद्यालय आने के बाद G.S.Ghurey ने समाजशास्त्र के रीडर और विभागाध्यक्ष बने। इनके अंडर में असंख्य बच्चों ने पीएचडी की, इन्होंने शोध कार्य कराया और उन्नीस सौ चौ-, थर्टी फोर, नाइनटीन थर्टी फोर, उन्नीस सौ चौंतीस में इन्हें प्रोफेसर बनाया गया। जब घुर्रे रिटायर हो गए थे 1959 के आसपास, तब मुंबई विश्वविद्यालय में इनके लिए एक स्पेशल पद निकाला गया, क्योंकि बच्चे इनसे इतने प्रभावित थे। आज भारत में जितने तुम बड़े-बड़े समाजशास्त्री देख रहे हो ना, कहीं ना कहीं जो फैक्ट्री थी वो G.S.Ghurey की बंबई विश्वविद्यालय की फैक्ट्री थी बच्चों। उन्होंने नंबर ऑफ स्टूडेंट को शोध कार्य कराया और कहीं ना कहीं G.S.Ghurey ऐतिहासिक और तुलनात्मक पद्धतियों के माध्यम से अपने रिसर्च कार्य को किया। आज मैं उनकी उन किताबों की चर्चा करूंगी, उनके उन कार्यों की चर्चा करूंगी जो उन्होंने समाजशास्त्र के क्षेत्र में मील का पत्थर साबित हुए हैं। G.S.Ghurey एक, जैसे जब ये रिटायर हो गए थे बच्चों 1959 में, तो मुंबई विश्वविद्यालय में एक प्रोफेसर एमेरिट करके एक स्पेशल पद निकाला गया। क्यों? क्योंकि वो चाहते थे G.S.Ghurey अपनी विश्वविद्यालय को सेवाएं देते रहे। तब एक पद निकाला गया जिसे बोला गया प्रोफेसर एमेरिट, एमेरिट्स करके न, मतलब इनके अंडर में लगभग 900 से 1000 छात्र छात्राओं ने शोध कार्य किए, एमए के कार्यों, एमफिल के कार्यों, इनमें इन्होंने अनेकों छात्र छात्राओं को प्रोत्साहित किया। ठीक है, अगर हम G.S.Ghurey की बहुत सारी वो सारी जो कार्य हैं, मैंने इन्होंने, मैंने आपको बताया ना, इन्होंने मुख्य रूप से ऐतिहासिक तुलनात्मक, तुलनात्मक बोलते हैं कंपैरेटिव स्टडी, इसके माध्यम से इन्होंने बहुत सारे अध्ययन किए। और हम ये नहीं कह सकते कि इन्होंने क्षेत्रीय अध्ययन नहीं किया। अगर मैं इनकी इंडियन साधुस की बात करूं, रिलीजन वाली इनकी थियरीज की बात करूं, तब इन्होंने क्षेत्रीय अध्ययन यानी फील्ड पर्सपेक्टिव को भी अपनाया। सन उन्नीस सौ बावन में G.S.Ghurey ने इंडियन सोशलॉजिकल सोसाइटी की भी स्थापना की, जिसमें सोशलॉजिकल बुलेटिन नामक पत्रिका प्रकाशित होती है, जो जब से लेकर आज तक निरंतर प्रकाशित होती जा रही है। भारत में इंडियन सोशलॉजिकल सोसाइटी भारत सहित विश्व में अपना परचम लहरा रही है। बच्चों, मैंने भी इंडियन सोशलॉजिकल सोसाइटी की मेंबरशिप ले रखी है, मैं उसकी सदस्य हूं। और अभी हाल ही में उसके इलेक्शन भी हुए थे, जिसमें हमारी, अ, श्वेता प्रसाद, वो देखो मैं मैत्री, मैत्रेयी चतुर्वेदी, मैत्रेयी मैडम करके उन्होंने इलेक्शन जीता था, खूब सारे मेंबर। कहने का मतलब सन उन्नीस सौ बावन में इंडियन सोशलॉजिकल सोसाइटी की स्थापना G.S.Ghurey ने की, जिसने सोशलॉजिकल बुलेटिन नामक पत्रिका का प्रकाशन होता है और वो पत्रिका तब से लेकर आज तक निरंतर जारी है। यदि मैं बच्चों घुरियों की सॉरी घुरे की बात करूं तो घुरे ने caste and race in India, बहुत सा, बहुत से बच्चे सिर्फ इनको किस नाम से जानते हैं, इनकी किताब caste class and occupation, Indian sadhus, चार पांच गिनी चुनी किताबों के नाम से इनको जानते हैं, जबकि इन्होंने इतने रिसर्च किए हैं बच्चों, जैसे इन्होंने caste and races in India, ये आपने 1932 में लिखी थी। Sex habits of middle class, sex habits of middle class people, ये इन्होंने 1938 में लिखी थी। द एबोर्जियंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट किताब है इनकी, द एबोर्जियंस, जो कि आपने 1943 में लिखी थी। कल्चर एंड सोसाइटी, जो कि आपने 1945 में लिखी, लिखी थी। क्लास, क्लास एंड ऑक्यूपेशन, ये आपने लिखी थी 1961 में। Family kinship in Indo European, family kinship and family kinship Indo European culture, ये आपने लिखी थी 1962 में। इसी तरीके से इन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट किताब लिखी थी सिटीज एंड सिविलाइजेशन, ये भी आपने 1962 में लिखी थी। और the scheduled tribe, the Mahadev Kolis और साथ ही साथ सोशल टेंशन इन इंडिया, आपने ये किताब भी लिखी थी। वैदिक इंडिया 1979 में लिखी थी आपने। इंडियन साधुज, द बर्ड, बहुत सारी इनकी नंबर ऑफ किताबें हैं जो इन्होंने, कई बार बच्चों ये किताबों का सीक्वेंस दे दिया जाता है तो मैं फोटो खींच के आपको इसमें पोस्ट कर दूंगी। किताबें खींच के ना, ये वाली मैंने लिख रखी है इनकी, ये किताबें खींच के बच्चों मैं तुम्हें, एक मिनट बच्चों एक मिनट, मैं किताबों की फोटो खींच के ना बच्चों आपको इसमें सेंड कर दूंगी, क्या कहते हैं, टेलीग्राम में। थोड़ा याददाश्त पता नहीं क्या हो गया मुझे, याददाश्त को तेज करना पड़ेगा अपनी। तो ये जो स्थान अगस्त कॉम्टे को sociology में मिला है वही स्थान घुर्ये को इंडिया में मिला है। बिल्कुल बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट स्थान घुर्ये को दिया गया है, इसलिए महाकाल बुक भिंडी है। हाँ बेटा, बहुत सारी किताबें हैं इनकी। मैम किसी दिन सोशल स्टैटिक्स के बारे में भी पढ़ा दीजिए प्लीज। हाँ टेलीग्राम मैडम तुम्हारी भूल जा रही है। मैं सब देखो पढ़ाना मैं बहुत कुछ चाहती हूँ, बहुत सारे चैप्टर्स हैं, कहीं ना कहीं मुझे अपने टिहरी के बच्चों का भी ध्यान रखना पड़ता है, उनके सिलेबस के अकॉर्डिंग, मुझे उनके सिलेबस के अकॉर्डिंग भी देखना पड़ता है। तो अभी मैं तुम्हें ध्यान रखो ये पढ़ा रही हूँ, इसके बाद में तुम्हें डेमोग्राफी, तुम एक बार सुनना मेरे से डेमोग्राफी पढ़ना, जिंदगी भर तुम जनसंख्या को नहीं भूलेंगे। मॉडर्न थिंकर्स कंप्लीट, हाँ बेटा कराऊंगी मैम, कितनी भी तारीफ करूं कम पड़ जाती है, बस बेटा थोड़ी अब कम ही कर Bhanu. Indian sociological father G S Ghurye हैं, हाँ बेटा बिल्कुल। अच्छा स्टैटिक्स में बेटा मेरी वीडियो बनी हुई है, पूर्वी मैं पोस्ट कर दूंगी, मुझे मैसेज करना, बहुत सारी वीडियोस बनी है मेरी। चलो अभी मैं टॉपिक को कंप्लीट करती हूँ फिर बातें करेंगे। तो हम G.S.Ghurey की बात कर रहे थे, अगर मैं तुमसे बात कर रही थी, इन्होंने तुलनात्मक ऐतिहासिक पद्धति का किताबों में प्रयोग किया है। तुलनात्मक ऐतिहासिक पद्धति बच्चों कहीं ना कहीं मतलब समाजशास्त्र में मात्र ऐतिहासिक तुलनात्मक पद्धति नहीं, मैंने बताया ना उन्होंने जो महादेव कोलीज, इंडियन साधु, ये सब किताबें लिखी थी, उसमें आपने क्षेत्रीय अध्ययन का भी प्रयोग किया है। घुर्रे ने अपने अध्ययन में खासतौर पे जाति, ठीक है, प्रजातियों को, नातेदारी प्रथा को, ठीक है, इसी प्रकार ग्रामीण, नगरीय, भारतीय साधु, भारतीय सभ्यता, भारतीय नगर, इनको विस्तारित रूप से बताया है। उन्होंने भारतीय विद्याशास्त्री परिप्रेक्ष्य की यदि हम बात करें तो खास तौर पे जो बुक व्यू और जो फील्ड व्यू होता है, तो मैं तुम्हें बता रही थी किस तरीके से आपने भारतीय साधु, धार्मिक चेतना, भारतीय संस्कृति के बारे में कहीं ना कहीं अपने भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य को अपनाया है। सिटीज और सिविलाइजेशन इनकी एक किताब है, यानी सिटीज मतलब नगर और सिविलाइजेशन मतलब सभ्यता। सभ्यता और नगर, नगरों के इन्होंने इतिहास भारत का, अमेरिका का, इंग्लैंड का, इनके बारे में भी विस्तार से पढ़ाया। तो आज अगर हम भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य दृष्टिकोण से देखें, मैंने कहा ना ना एम एन श्रीनिवास ने इनको भीमकाय व्यक्तित्व की संज्ञा दे दी थी, फादर ऑफ sociology इनको माना जाता है, क्योंकि किसी ने नहीं जाना था कि जो संस्कृत का स्टूडेंट था वो भारत में समाजशास्त्र के लिए अपना इतना प्रमुख योगदान देगा। तो आज G.S.Ghurey को भारत में के समाजशास्त्र के क्षेत्र में उन महान समाजशास्त्रियों के रूप में याद किया जाता है जिन्होंने समाजशास्त्र के क्षेत्र में भारत में अथाह काम किए हैं। तो ये है G.S.Ghurey का भारतीय विद्याशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य। हालांकि अगर मैं इनकी थ्योरीज की बात करूं, मैं इन्हें अलग-अलग डिफाइन करके तुम्हें बताऊंगी। बनारस से एमडीबीसी स्टूडेंट हूँ, आपकी वीडियो देखती हूँ, सब समझ आ जाता है अच्छे से। Thank you so much बेटा। सोशल स्टैटिक्स का मेरा पेपर होने वाला है। हाँ बेटा पूर्वी टेंशन ना ले, मुझे व्हाट्सएप करना, मैं बता दूंगी। और मैं फर्स्ट डिवीजन से हुआ, ये आपकी मेहनत ही थी। मेहनत कर रही हूँ बच्चे तुम्हारे साथ, तुम सब मेहनत मुझसे जुड़े हो, तो ये भी मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात है बच्चों। आप सब मुझसे जुड़े रहिए, मैं आपके सारे टॉपिक, कहते हैं ना, बहुत हल्का सा बिजी तो रहती हूँ आजकल। एक्चुअली मेरे बेटे के भी एग्जाम चल रहे हैं, सुबह मैं उसको पढ़ाती हूँ, उसी के एग्जाम की मैं लीव लेकर आई हूँ, और एग्जाम के साथ साथ इस समय मुझे क्या देखना पड़ता है, उसकी तबीयत भी खराब हो रही है। मतलब मैंने पढ़ाया भी एक तरह से, अब मैं उसे मेडिसिन दे के उसे रेस्ट करा के तुम्हें पढ़ाने आई हूँ। मतलब मैं बता नहीं सकते, जो तुम हम रोल कॉन्फ्लिक्ट की बात करते हैं ना, इस समय कौन करता है रोल कॉन्फ्लिक्ट की बात, जरा आंसर बताना, जल्दी से आंसर बताओ, फिर मैं रोल कॉन्फ्लिक्ट बताऊंगी तुम्हें। भूमिका संघर्ष की बात कौन करता है?
बेटा सेवेंथ क्लास में है बेटा मेरा, रुद्राक्ष नाम है उसका। मर्टन, शाबाश। लिंटन, लिंटन नहीं बेटा, Merton, role set, role conflict, Linton, Merton. देखो सुनो मेरी बात, रोल सेट, भूमिका पुंज, भूमिका संघर्ष। मर्टन क्या कहते हैं, जब हमारे सामने बहुत सारी भूमिका हो जाती है, देखो मेरी माँ की भी भूमिका है, इस समय मुझे अपने बेटे को भी देखना है, उसकी पढ़ाई, उसके एग्जाम चल रहे हैं, उसको दवा भी देनी है, वो तबीयत खराब है उसकी, ठीक है, इधर मुझे तुम्हारी क्लासेस भी देखनी है, ठीक है, किसी की पत्नी हूँ वो रोल भी अदा करना है, एक शिक्षिका भी हूँ वो रोल अदा करना है, साथ में बहुत सारी चीजें मेरे साथ जुड़ी हुई हैं। तो इस समय कहते हैं ना भूमिका संघर्ष, कौन सी भूमिका को अच्छे से निभाऊं। मैं सोचती हूँ तुम्हें पढ़ा भी अच्छे से दूं, माँ की भूमिका भी अच्छे से निभा दूं, पत्नी की भी भूमिका अच्छे से निभा दूं, बेटी, मेरे माता पिता इस समय बीमार, जैसे मेरी मम्मी बीमार रहती है बहुत ज्यादा, मैं कभी-कभी गिल्ट फील करती हूँ कि जिस माँ ने मुझे यहाँ तक पहुंचाया मैं उसके लिए कुछ नहीं कर पा रही हूँ। तो इस समय मेरे सामने भूमिका संघर्ष की स्थिति है और तुम लोग मुझे समझ सकते होंगे। मैं तुम्हारी सबकी मदद करूंगी, सब अच्छे से समझाऊंगी, जैसे ही टाइम मिलेगा मैं तुम्हें सारा बता दूंगी बच्चों, ठीक है बच्चों? कोई क्वेश्चन? बिल्कुल मर्टन की कोई भी प्रॉब्लम हो गई तो मुझे बताना बच्चों, कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे बता सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे बता सकते हैं। क्वेश्चन नहीं, बस आपका धन्यवाद। ठीक है बच्चों, thank you so much. Same role मेरा भी है मैम, इसलिए मैं समझ सकती हूँ। हाँ पूर्वी बेटा, क्या करें, कल, कल बच्चों एक मैं स्पेशल लेक्चर है एक इंटर कॉलेज में, देहरादून से हूँ और एमए sociology कर रही हूँ, आपकी वीडियो देखकर 20 साल बाद कोशिश कर रही हूँ। बेटा आपका नाम क्या है, मुझे जान के खुशी हुई कि मेरे साथ मेरे बच्चे जुड़ रहे हैं। रश्मि परिहार, गुड इवनिंग बेटा। मैम मैंने बुक ले ली है पर पढ़ने में मन नहीं लगता। रंजनी तू मेरे साथ टिहरी चल, सब पटना से टिहरी आ जा, तेरा सब मन लगवा दूंगी मैं। सुनो मेरी बात अब। अच्छा एक आज मैं कुछ बच्चों को समझा भी रही थी हमने अपना रूटीन और अपने दिमाग को ऐसा कर लिया है। दिमाग हमारा पता क्या है? सुनो मेरी बात ध्यान से। दीपिका रस्तोगी, दीपिका जुड़ी रहना बेटा, बहुत मेहनत करना, सफलता जरूर मिलेगी। वो बागेश्वर धाम वाले बाबा कहते हैं ना, जा तेरा कल्याण हो गया। ठीक है, जो जुड़ेगा समझेगा उसे सफलता निश्चित रूप से मिलेगी, ये मेरा विश्वास है। मैं आपको एक बात बता रही थी, हम सबके दिमाग ना मंकी माइंड है। मंकी बंदर जानते हो ना, एक डाल से दूसरी कहीं चैन से टिक के नहीं बैठता। ऐसे ही हमारा दिमाग है। किताब लेके बैठो, किताब में नहीं लगेगा, फोन लेके बैठो तो लगता है कि यार हम पढ़ नहीं रहे हैं। तो इसे हम कहते हैं मंकी माइंड। इसके लिए मेडिटेशन करो, योग करो, अभ्यास करो, ओम का उच्चारण करो, हाथ जोड़ के कुछ क्षण के लिए अपने माता-पिता का संघर्ष याद करो। देखो भाई, मैं तो अपनी बात करती हूँ, हाथ जोड़ के अपनी मम्मी पापा का संघर्ष याद करती हूँ तो अपने अंदर से एक ऊर्जा निकलने लग जाती है कि नहीं मुझे तो पढ़ना है, नहीं मुझे तो करना है। इतनी परिस्थितियों में फंसी हूं, मैं यकीन नहीं बताने कि मैं किन परिस्थितियों से अभी भी गुजर रही हूं, लेकिन मैं अभी भी हार नहीं मानती। मैं ये सोचती हूँ हे भगवान अगले बंदे को सद्बुद्धि दे दे, क्योंकि मैं कभी किसी के लिए बुरा नहीं चाह सकती हूँ। बच्चों मैं तो पढ़ाने वाली हूँ। और यस मैम एक क्वेश्चन, हाँ बताओ बेटा। विपिन, अगर तुम पढ़ते हो और याद नहीं होता, जो मैंने बताया ना मेडिटेशन, पांच मिनट मोमबत्ती जला के सिर्फ उसकी लौ को देखो, आंख बंद करके सिर्फ ओम का उच्चारण करो। हमारा माइंड मंकी माइंड बन गया है। जरा इस बंदर को बिठा दो अब थोड़ी दिनों के लिए, जब तक सिलेक्शन नहीं होता। इस बंदर को शांत कर दो सब लोग, मंकी माइंड से निकलने की कोशिश करो। हाँ बेटा, आप क्या क्वेश्चन पूछ रहे थे? राधे राधे बेटा कीर्ति, sociology साइंस क्यों है मैम प्लीज टेल। प्रथम देख सुन बेटा, साइंस इसलिए है, साइंस किससे कहते हैं? साइंस का मतलब ये थोड़ी ना कि बॉटनी फिजिक्स केमिस्ट्री हम उसमें नाप तोल करते हैं, हम मेथडोलॉजी की बात करते हैं बेटा। मेरी बात ध्यान से सुन। साइंस, तू मुझसे पूछा है मैडम समाजशास्त्र साइंस क्यों है? आज हम समाजशास्त्र के बारे में जब जानने की कोशिश करते हैं, मेथडोलॉजी की बात कर रही हूं मैं। मेथडोलॉजी हम कंपैरेटिव स्टडी करते हैं। कंपैरेटिव मतलब तुलनात्मक अध्ययन। ग्राम और नगरों की स्थिति आज से 50 साल पहले और आज कोई अंतर आया है? इसी तरीके से प्रकार्यात्मक पद्धति, तुलनात्मक पद्धति, ऐतिहासिक पद्धति, बहुत सारी जो मेथडोलॉजी यूज करते हैं वो साइंस है, वो तरीका साइंस है। अब हम कहने लगे हम तो मनुष्य का अध्ययन करते हैं, जो पेड़ पौधे वनस्पतियों का अध्ययन करते हैं वही साइंस होता है, नहीं, जिसमें हम वैज्ञानिक पद्धति यानी अध्ययन के लिए मेथडोलॉजी का यूज करते हैं उसे हम साइंस कहते हैं। मैम फर्स्ट बुक की video upload, ma'am paper first की बुक की वीडियो अपलोड। मैं बिपिन नहीं हूं, उनकी वाइफ हूँ। ओके बेटा ओके, अपना नाम बताना तो मुझे याद रहेगा, देखो थोड़े दिन तक मैं भूल जाती हूँ। चरण स्पर्श चेतना कैसी है बेटा? तू तो मेरी ऑफलाइन वीडियो देखती है। हाँ मैडम की वीडियो को सब लाइक कर दो भाई, एक लाइक तो बनता है। करण मुझे मैसेज करके बताना तेरा कौन सा टॉपिक क्लियर नहीं है बेटा, ठीक है? मैम आप रोज लाइव आते हो क्या? हाँ बेटा मैं रोज लाइव आती हूँ, कभी कभी छोड़ के, कभी कभी मिस हो जाता है। संडे को लाइव नहीं लूंगी मैं, मेरे बेटे के एग्जाम चल रहे हैं, थोड़ा मैं उसकी तबीयत मैंने बताया ना ठीक नहीं चल रही है। चलिए बच्चों फिर कल मिलते हैं, गुड नाइट, बाय बाय।